गर्ग संहिता के गोलोक खंड में सातवें अध्याय में कंस के दिग्विजय, शंबर, व्योमासुर, बाणासुर, वत्सासुर, कालयवन तथा देवताओं की पराजय। श्री नारद जी कहते हैं, राजन तदंतर कंस पहले के जीते हुए प्रलंब आदि अन्य दैत्यों के साथ शांबरासुर के नगर में गया। वहाँ उसने अपना युद्ध विषयक अभिप्राय कह सुनाया। शांबरासुर ने अत्यंत पराक्रमी होने पर भी कंस के साथ युद्ध नहीं किया। कंस ने उन सभी अत्यंत बलशाली असुरों के साथ मैत्री स्थापित कर ली। त्रिकूट पर्वत के शिखर पर व्योम नामक एक बलवान असुर सो रहा था। कंस ने वहाँ पहुंचकर उनके ऊपर लात चलाई। उसके प्रहार से व्योमासुर की निद्रा टूट गई और उसने उठकर सुदृढ़ बंधे हुए जोरदार मुक्के से कंस पर आघात किया। उसमें उनके नेत्र क्रोध से लाल हो रहे थे। कंस और व्योमासुर में भयंकर युद्ध छिड़ गया। वे दोनों एक दूसरे को मुक्कों से मारने लगे। कंस के मुक्कों की मार से व्योमासुर अपनी शक्ति और उत्साह खो बैठा। उसको चक्कर आने लगा। ये देखकर कंस ने उसको अपना सेवक बना लिया। उसी समय मैं नारद वहाँ जा पहुँचा। कंस ने मुझे प्रणाम किया और पूछा, हे देव, मेरी युद्ध विषयक आकांक्षा अभी पूरी नहीं हुई है। मुझे शीघ्र बताइए, अब मैं कहाँ, किसके पास जाऊँ? तब मैंने उससे कहा, तुम महाबली दैत्य बाणासुर के पास जाओ। मुझे तो युद्ध देखने का चाव रहता ही है। मेरी इस प्रकार की प्रेरणा से प्रेरित होकर बाहुबल के मद से उन्मत्त रहने वाला कंस शोणितपुर गया। कंस की युद्ध विषयक प्रतिज्ञा को सुनकर महाबली बाणासुर अत्यंत कुपित हो उठा। उसने मेघ के समान गंभीर गर्जना करके पृथ्वी पर बड़े ज़ोर से लात मारी। उसका वह पैर घुटने तक ज़मीन में धस गया और पाताल के निकट तक जा पहुँचा। ऐसा करके बाण ने कंस से कहा, पहले मेरे इस पैर को तो उठाओ। उसकी ये बात सुनकर मद उन्मत्त कंस ने दोनों हाथों से उसके पैर को उखाड़ कर ऊपर कर दिया। उसका पराक्रम बड़ा प्रचंड था। जैसे हाथी गड़े हुए कठोर दंड या खंबे को अनायास ही उखाड़ लेता है, उसी प्रकार कंस ने बाणासुर के पैर को खींचकर ऊपर कर दिया। उसके पैर के उखड़ते ही पृथ्वी तल के लोक और सातों पताल हिल उठे। अनेक पर्वत धाराशाही हो गए, सुदृढ़ दिग्गज भी अपने स्थान से विचलित हो उठे। अब बाणासुर को युद्ध के लिए उद्यत हुआ देख भगवान शंकर स्वयं वहाँ आ गए और सबको समझा बुझाकर युद्ध से रोक दिया। फिर उन्होंने बलिनंदन बाण से कहा, दैत्यराज, भगवान श्री कृष्ण को छोड़कर भूतल पर दूसरा कोई ऐसा वीर नहीं है जो युद्ध में इसे जीत सकेगा। परशुराम जी ने इसे ऐसा ही वर दिया है और अपना वैष्णव धनुष भी अर्पित कर दिया है। तो श्री नारद जी कहते हैं, राजन, यो कहकर साक्षात महेश्वर शिव ने कंस और बाणासुर में तत्काल बड़ी शांति के साथ मनोरम सौहार्द स्थापित कर दिया। तंत्र पश्चिम दिशा में महासुर वत्स का नाम सुनकर कंस वहाँ गया। उस दैत्यराज ने बछड़े का रूप धारण करके कंस के साथ युद्ध छेड़ दिया। कंस ने उस बछड़े की पूंछ पकड़ ली और उसे पृथ्वी पर दे मारा। इसके बाद उसके निवास भूत पर्वत को अपने अधिकार में करके कंस ने मलेच्छ देशों पर धावा किया। मेरे मुख से महाबली दैत्य कंस के आक्रमण का समाचार सुनकर काल यवन उनका सामना करने के लिए निकला। उसकी दाढ़ी मूछ का रंग लाल था और उसने हाथ में गदा ले रखी थी। कंस ने भी लाख बार लोहे की बनी हुई अपनी गदा लेकर यवन राज पर चलाई और सिंह के समान गर्जना की। उस समय कंस और काल यवन में बड़ा भयानक गदा युद्ध हुआ। दोनों की गदाओं से आग की चिंगारियाँ बरस रही थी। वे दोनों गदाएँ परस्पर टकराकर चूर चूर हो गई। तब कंस ने काल यवन को पकड़कर उसे धरती पर दे मारा और पुनः उठाकर उसे पटक दिया। इस तरह उसने उस यवन को मृतक तुल्य बना दिया। ये देख काल यवन की सेना कंस पर बाणों की वर्षा करने लगी। तब बलवान दैत्यराज कंस ने गदा की मार से उसे सेना का कचूमर निकाल दिया। बहुत से हाथियों, घोड़ों, उत्तम रथों और वीरों को धाराशायी करके गदा युद्ध करने वाला वीर कंस सम्रांगन में मेघ के समान गर्जना करने लगा। फिर तो सारे मलेच्छ सैनिक रणभूमि छोड़कर भाग निकले। कंस बड़ा नीतिज्ञ था। उसने भयभीत होकर भागते हुए मलेच्छों पर आघात नहीं किया। कंस के पैर ऊँचे थे, दोनों घुटने बड़े थे, जांघें खंभों के समान जान पड़ती थी। उसका कटी प्रदेश पतला, वक्षस्थल किवाड़ों के समान चौड़ा और कंधे मोटे थे। उसका शीर रिष्ट पुष्ट कद ऊँचा और भुजाएँ विशाल थी। नेत्र पर फुल कमल के समान प्रतीत होते थे, सिर के बाल बड़े बड़े थे, देह की कांति अरुण थी, उसके अंगों पर काले रंग का वस्त्र शोभित था। मस्तक पर किरीट, कानों में कुंडल, गले में हार, वक्ष पर कमलों की माला शोभा दे रही थी। वह परले काल के सूर्य की भांति तेजस्वी जान पड़ता था। खड़ग, तुनीर, कवच और मुग्धगर आदि से संपन्न धनुर्धर एवं मद मत वीर कंस देवताओं को जीतने के लिए अमरावतीपुरी पर जा चढ़ा। चानूड़, मुष्टिक, रिष्ट, शल, तोशल, केशी, प्रलंब, वक, द्विद, तृणावर्त, अघासुर, कूट, भौम, बाण, शंबर, व्योम, धेनुक और वत्स नामक असुरों के साथ कंस ने अमरावतीपुरी पर चारों ओर से घेरा डाल दिया। कंस आदि असुरों को आया देख त्रिभुवन सम्राट देवराज इंद्र समस्त देवताओं को साथ लेकर रोषपूर्वक युद्ध के लिए निकले। उन दोनों दलों में भयंकर एवं रोमांचकारी तमल युद्ध होने लगा। दिव्य शस्त्रों के समूह तथा चमकीले तीखे बाण छूटने लगे। इस प्रकार शस्त्रों की बौछार से वहाँ अंधकार सा छा गया। उस समय रथ पर बैठे हुए सुरेश्वर इंद्र ने कंस पर विद्युत के समान कांतिमान सौ धारों वाला वज्र छोड़ा। किंतु उस महान असुर ने इंद्र के वज्र पर मुदगर से प्रहार किया, उससे वज्र की धारें टूट गई और वह युद्ध भूमि में गिर पड़ा। तब वज्रधारी ने वज्र छोड़कर बड़े रोष के साथ तलवार हाथ में ली और भयंकर सिंहनाद करके तत्काल कंस के मस्तक पर प्रहार किया। परंतु जैसे हाथी को फूल की माला से मारा जाए और उसको कुछ पता ही नहीं लगे, उसी प्रकार खड़ग से आहत होने पर भी कंस के सिर पर खरोंच तक नहीं आई। उस दैत्यराज ने अष्ट धातु में मज़बूत गदा, जो लाख भार लोहे के बराबर भारी थी, लेकर इंद्र पर चलाई। उस गदा को अपने ऊपर आती देखकर नमुची सूदन वीर दैतेंद्र ने तत्काल हाथ से पकड़ लिया और उसे उस दैत्य पर ही दे मारा। इंद्र के रथ का संचालन मातली कर रहे थे और देवेंद्र शत्रु दल का दलन करते हुए युद्ध भूमि में विचर रहे थे। कंस ने परिघ लेकर असुर द्रोही इंद्र के कंधे पर प्रहार किया। उस प्रहार से देवराज क्षण भर के लिए मूर्छित हो गए। उस समय समस्त मरुदगणों ने गीध के पंख वाले चमकीले बाँध समूह से कंस को उसी तरह ढक दिया जैसे वर्षा काल के सूर्य को मेघमालाएँ आच्छादित कर देती हैं। ये देखकर एक हज़ार भुजाओं से युक्त बलवान वीर बाणासुर ने बारंबार धनुष की टंकार करते हुए अपने बाण समूह से उन मरुदगणों को घायल करना आरंभ किया। बाणासुर भी वसु, रुद्र, आदित्य तथा अन्यान्य देवता एवं ऋषि चारों ओर से टूट पड़े और नाना प्रकार के शस्त्रों द्वारा उन पर प्रहार करने लगे। इतने में ही प्रलंब आदि असुरों के साथ गर्जना करता हुआ भौमासुर आ पहुँचा। उनके उस भयानक सिंहनाद से देवता लोक मूर्छित होकर भूमि पर गिर पड़े। उस समय देवराज इंद्र शीघ्र ही उठ गए और लाल आँखें किए ऐरावत हाथी पर आरूढ़ होकर उस मद मत गजराज को कंस की ओर से उसे कुचल डालने के लिए प्रेरित करने लगे। अंकुश की मार से कुपित हुआ वह गजराज शत्रुओं को अपने पैरों से मार मार कर युद्ध भूमि में गिराने लगा।
उनके गले में घंटे बंधे हुए थे। वे किंकनी जाल तथा रत्न में कंबल से मंडित था। गोरोचन, सिंदूर और कस्तूरी से उनके मुखमंडल पर पत्र रचना की गई थी। कंस ने निकट आने पर उस महान गजराज के ऊपर सुदृढ़ मुक्के से प्रहार किया। साथ ही उसने सम्रांगन में देवराज इंद्र पर भी दूसरे मुक्के का प्रहार किया। उसके मुक्के की मार खाकर इंद्र ऐरावत से दूर जा गिरे। ऐरावत भी धरती पर घुटने टेक कर व्याकुल हो गया। फिर तुरंत ही उठकर गजराज ने दैत्यराज कंस पर दांतों से आघात किया और उसे सूंड पर उठाकर कई योजन फेंक दिया। कंस का शरीर वज्र के समान सुदृढ़ था। वे उतनी दूर से गिरने पर भी घायल नहीं हुआ। उसके मन में किंचित व्याकुलता हुई, किंतु रोष से होठ फड़फड़ाता, अत्यंत जोश में भरकर वह पुनः युद्ध भूमि में जा पहुँचा। कंस ने नागराज ऐरावत को पकड़कर सम्रांगन में धाराशायी कर दिया और उसकी सूंड मरोड़कर उसके दांतों को चूर चूर कर दिया। अब तो ऐरावत हाथी उस सम्रांगन से तत्काल भाग चला। वे बड़े बड़े वीरों को गिराता हुआ देवताओं की राजधानी अमरावतीपुरी में जा घुसा। तंत्र दैत्यराज कंस ने वैष्णव धनुष पर प्रत्यंचा चढ़ाकर बाण समूहों तथा धनुष की टंकारों से देवताओं को खदेड़ना आरंभ किया। कंस की मार पड़ने से देवताओं के होश उड़ गए और वे चारों दिशाओं में भाग निकले। कुछ देवताओं ने रणभूमि में अपनी शिखाएँ खोल दी और हम डरे हुए हैं, हमें ना मारो, इस प्रकार कहने लगे। कुछ लोग हाथ जोड़कर अत्यंत दीन की भांति खड़े हो गए और अस्त्र शस्त्र नीचे डालकर उनने अपने अधोवस्त्र को लांग भी खोल डाली। कुछ लोग अत्यंत व्याकुल हो युद्ध स्थल में राजा कंस के सम्मुख खड़े होने तक का साहस नहीं कर सके। इस प्रकार देवताओं को भागा हुआ देख वहाँ के छत्र युक्त सिंहासन को साथ लेकर नरेश्वर कंस समस्त दैत्यों के साथ अपनी राजधानी मथुरा को लौट आया।